देख कर सामने रूप की रोशनी।
मोहम्मद रफी साहब की मंत्रमुग्ध कर देने वाली आवाज और आशा भोसले की मादकता में सराबोर आवाज में इस गीत को सुनकर मन आनंद के सागर में गोते लगाने लगता है।
रात के हम सफर थक के घर
पर्दे पर शर्मिला टैगोर और शम्मी कपूर पूरे रोमांटिक मूड में हैं और पिक्चराइजेशन के लिए जो पृष्ठभूमि ली गई है वो रोमांटिक पलों में चार चांद लगा देती है। आशा भोसले की आवाज शर्मिला टैगोर पर खास तौर पर सूट करती थी और रफी साहब की आवाज तो बाकी अभिनेताओं की तरह शम्मी कपूर के लिए वरदान ही थी। इस वीडियो में इस गीत के बनने के बारे में ऐसी जानकारी देने जा रही हूं जिसे आपने शायद पहले नहीं सुनी होगी। आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त और होस्ट श्वेता जया और आप देख रहे हैं फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों के बारे में जानी अनजानी जानकारियां देने वाला चैनल Great Legends. दोस्तों, ये बताने की जरूरत नहीं कि तन बदन में शोला भर देने वाले ये रोमांटिक गीत an evening in Paris का है।
झूमती आ रही।
है सुबह प्यार की।
ये वही फिल्म थी जिसमें शर्मिला टैगोर ने पहली बार स्विम सूट पहनकर हंगामा मचा दिया था। Full of sex, songs and sensation के तौर पर इस फिल्म का प्रचार किया गया था। फिल्म के पोस्टरों में शर्मिला टैगोर को बिकनी पहने दिखाया गया था। इस फिल्म को कई कारणों से याद किया जाता है। इस फिल्म तथा इस फिल्म के गानों के बनने के बारे में हमारे चैनल पर पहले से ही वीडियो पब्लिश किए जा चुके हैं, जिनके लिंक यहां आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। इस वीडियो में मैं रोमांटिक गीत raat ke humsafar के बनने की कहानी बताने जा रही हूं। दोस्तों, शर्मिला टैगोर पर बहुरंगी गायिका आशा भोसले की आवाज सबसे ज्यादा सूट करती थी, जबकि रफी साहब की आवाज के क्या कहने, उन्होंने अलग-अलग अभिनेताओं के हाव भाव के अनुसार अपनी आवाज में जबरदस्त मॉड्यूलेशन का कमाल दिखाया है और अपनी आवाज को पर्दे पर अदायगी करने वाले अभिनेताओं के अनुसार समायोजित किया है। संगीत के रसिकों के दिलों में बचपन से ही ये गाना बसा हुआ है। पर्दे पर इस गाने को गाते हुए शम्मी कपूर और शर्मिला दोनों ही गहरे प्यार में डूबे हुए प्रतीत होते हैं। दोनों ही रोमांटिक मूड में हैं। बैकग्राउंड के दृश्य और लाइट शो ने उनके रोमांटिक पलों में चार चांद लगा दिया है। रफी साहब की जादुई आवाज और आशा भोसले की मादक आवाज के कारण ये गाना आज भी रसिकों को आकर्षित करता है।
सोने वालों को हंस कर जगाना भी है। रात के जाग
इस फिल्म के गीतों को शंकर जयकिशन ने संगीतबद्ध किया था, जबकि हसरत जयपुरी और शैलेंद्र ने गीत लिखे थे। रात के हमसफर गीत को कविराज शैलेंद्र ने लिखा था और इस गीत में अपनी लेखनी का खूब कमाल दिखाया था। इस गाने पर पश्चिमी संगीत का प्रभाव भी देखा जा सकता है। इस गाने के बनने के पीछे एक दुख भी छिपा है। संगीतकार जोड़ी शंकर जयकिशन की टीम के एक म्यूजिशियन नंदू चवाथे ने बताया था कि जिस दिन इस गीत के लिए सिटिंग होनी थी, उस दिन सुबह में शंकर जी की माता जी का निधन हो गया था। सिटिंग के लिए जयकिशन जी, शम्मी कपूर, गीतकार शैलेंद्र और अन्य लोग शंकर जी के आने का इंतजार कर रहे थे, लेकिन जब उन लोगों को शंकर जी की माता के निधन के बारे में पता चला तो जयकिशन जी ने सिटिंग स्थगित कर दी और धीरे-धीरे सभी लोग वहां से चले गए। जब शंकर जी थोड़ी देर से वहां पहुंचे तो पता चला कि जयकिशन जी ने सिटिंग कैंसिल करा दी है और जो लोग सिटिंग के लिए आए थे वे सभी जा चुके हैं। इस पर शंकर जी काफी गुस्सा हुए कि उनको बताए बगैर सिटिंग कैसे कैंसिल कर दी गई। ऐसे में उसी दिन शाम को सिटिंग आयोजित की गई। जब शंकर सिटिंग के लिए आए तब उन्होंने सभी बल्ब बंद कर दिए। सभी लोग ये देखकर आश्चर्य में पड़ गए। इसके बाद शंकर जी ने पियानो के ऊपर एक बड़ी सी मोमबत्ती रखी और उसे जलाई। सभी लोगों ने सोचा कि शंकर जी अपनी मां को श्रद्धांजलि के तौर पर ऐसा कर रहे हैं, लेकिन सभी लोगों का आश्चर्य तब और बढ़ गया जब उन्होंने इस गीत के मुखड़े की पहली लाइन को गाया। शम्मी कपूर ने उसे सुनते ही गीत के धुन को ओके कर दिया और शैलेंद्र ने गीत की बाकी लाइनों को पूरा किया। इस तरह से हिंदी फिल्म संगीत के एक अत्यंत रोमांटिक गीत का जन्म हुआ।
रात के हम सफर थक के घर को चले।
शम्मी कपूर ने बाद में बताया था कि इस फिल्म के ज्यादातर हिस्से की शूटिंग तो पेरिस में हुई थी, लेकिन इस गाने के अंतिम अंतरे को पेरिस में नहीं बल्कि नटराज स्टूडियो में शूट किया गया था।
क्या क्या वादे हुए, किसने खाई कसम,
इस नई राह पर हम।
आपको बता दें कि इस गीत का अंतिम फ्रेज था सुबह प्यार की। उन्होंने अगली फिल्म का नाम सुबह प्यार की रखा था, लेकिन बाद में इसका नाम बदलकर आराधना रख दिया गया, जो राजेश खन्ना और शर्मिला टैगोर को लेकर बनाई गई और 1969 में रिलीज हुई थी।
मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, आई रुत मस्तानी कब आएगी तू।
शम्मी कपूर ने बताया था कि मोहम्मद रफी साहब के गाए गए अकेले अकेले कहाँ जा रहे हो गीत को स्विट्जरलैंड में शूट किया गया, जबकि स्कूटर संग होगा तुमसे कल भी सामना तथा आसमान से आया फरिश्ता और एक अन्य गीत के एक हिस्से को बेरूत में शूट किया गया। Title song an evening in Paris को जर्मनी के हैमबर्ग में शूट किया गया।
अकेली अकेली कहाँ जा रहे हो, हमें साथ ले लो जहां। होगा तुमसे कल भी सामना, कल तो जानोगे। दिल वाला ना चीज है कोई, तब तो मानो। आसमान से आया फरिश्ता प्यार का सबक सिखलाने, दिल में है तस। अजी ऐसा मौका फिर कहाँ मिलेगा, हमारे जैसा दिल कहाँ मिलेगा।
An evening in Paris 1967 में रिलीज हुई रोमांटिक थ्रिलर फिल्म थी, जिसका निर्देशन शक्ति सामंत ने किया था। इस फिल्म की कहानी फ्रांस की राजधानी पेरिस शहर में घूमती है। इस फिल्म में शर्मिला टैगोर ने दोहरा किरदार निभाया है। शर्मिला टैगोर के साथ शम्मी कपूर और प्राण इस फिल्म में मुख्य भूमिका में हैं। इस फिल्म में जब शर्मिला टैगोर ने टू पीस बिकनी पहनी तो पूरे देश में सनसनी मच गई। शक्ति सामंत की इस फिल्म के बाद वो बिकनी गर्ल के नाम से फेमस हो गईं। शम्मी कपूर हेलीकॉप्टर में सवार होकर मोहम्मद रफी साहब का गाया गाना गा रहे हैं और शर्मिला ब्लू कलर की बिकनी में लहरों का मजा ले रही थी। उस वक्त हिंदी सिनेमा में इतना खुलापन नहीं था। दर्शक तो शर्मिला टैगोर के बोल्ड अवतार को देखकर भौचक्के रह गए। लेकिन असली धमाका तब हुआ जब an evening in Paris के प्रमोशन के लिए शर्मिला ने फिल्म फेयर मैगजीन के कवर पर टू पीस बिकनी में पोज दिया। ब्लैक एंड व्हाइट बिकनी में शर्मिला टैगोर ने वाकई कोहराम मचा दिया था। सेक्स सिंबल के तौर पर शर्मिला टैगोर का बॉलीवुड में मार्केटिंग सफल रहा, लेकिन बहस भी छिड़ गई। उस दौर में शर्मिला की टू पीस बिकनी पर इतना बवाल छिड़ा कि संसद तक में गहमा गहमी हो गई। शर्मिला की नवाब पटौदी से शादी होने वाली थी। सबने यही सोचा कि टाइगर पटौदी का परिवार शर्मिला के इस खुलेपन को पसंद नहीं करेगा। नवाब का खानदान अपनी बहू को इस तरह जिस्म की नुमाइश करते नहीं देख पाएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। शर्मिला और टाइगर का प्यार इतना मजबूत साबित हुआ कि इसके टूट जाने की भविष्यवाणी करने वाले खुद गलत साबित हुए। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। इस फिल्म का कौन सा गीत आपको सबसे ज्यादा अच्छा लगता है, हमें लिखकर जरूर बताइएगा। आपको एक और जानकारी दे दूं कि अगर आप इसी तरह के बॉलीवुड के कुछ और इंटरेस्टिंग किस्से कहानियां जानना चाहते हैं तो हमारे दूसरे चैनल श्वेता जया फिल्मी बातें की सैर भी कर सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।